The Organized Mind दोस्तो इस किताब की थीम है Thinking Straight in the Age of Information Overload ये बुक समझाती है कि हमारा ब्रेन किस तरह उसे मिलने वाले डेटा को संभालता है यह एक प्रॉसेस है जो Information Overload के इस युग में विशेश रूप से सही है रोजमर्रा की जिंदकी में हमें जिन Decisions को लेनी की जरुवत पड़ती है यह उनके लिए भी एक Practical Guide है दोस्तो अच्छी तरह से सोची समझी गई इन Strategies को सीखने से आपको अपने जीवन को Manage करने में मदद मिलेगी और आप किसी भी काम को अधिक Productivity और Effective तरीके से कर पाएंगे दोस्तो इस किताब के ऑथर है डैनियल लिविटिन जो एक Cognitive Psychologist है और Neuroscientist है वो Music Theory के अपने काम के लिए जाने जाते हैं उन्होंने कई Best Selling Books लिखी हैं दोस्तो तो आईए The Organized Mind की English Book समरी को सुनते हैं अपने जीवन को Organize करना सीखे दोस्तो जिस तरह से हमारा Mind, Brain Information को Manage करता है वह अकसर रहसे में लगता है डैनियल लिविटिन ने इस बात से परदा उठाते हुए उन Systems का खुलासा किया है जो तब काम कर रहे होते हैं जब हम कार चलाते हैं कुछ नया सीखते हैं या यह याद रखने की कोशिश करते हैं कि हमने कुछ कहां पर रखा है इन Processes की अधिक समझ के साथ आप अपनी Life को Organize करने के लिए बहतर रूप से तैयार हो जाएंगे आपको ये भी पता चलेगा कि सरल टिकनीक्स को कैसे अपलाई किया जाए आप काम पर Productive बने रहने का सबसे अच्छा तरीका जानेंगे और उन Situation से निपटना भी सीखेंगे जो आपके Control से बाहर है Brain एक समय में Limited Inputs पर ही Focus कर सकता है आईए दोस्तों इस Point को हम कुछ Examples के साथ Detail में समझते हैं दोस्तों क्या आपने कभी अपने आप से कहा है कि आप Organized होना चाहते हैं ये एक आसान वादा है लेकिन इस पर Action लेना मुश्किल है दोस्तों तो आप कहां से शुरू कर सकते हैं इससे पहले कि हम इस चुनौती का सामना करें हमें पहले Detail में ये समझना होगा कि हमारा Mind कैसे काम करता है Specifically हमारा Attentional System कैसे काम करता है यह वह सिस्टम है जिससे हमारा Brain जानकारी को संभालता है और Categorize करता है आज के समय में हम इस सिस्टम में कई Challenges का सामना कर रहे हैं क्योंकि हमारा दिमाग उन नए Facts और Visuals की बाण से निपटने के लिए तयार नहीं है जिनका हम हर रोज सामना करते हैं इसके बजाए एक समय में एक चीज़ पर फोकस करने पर दिमाग सबसे अच्छी तरह काम करता है यह हमारे पूरवजों के लिए भी महत्पूर्ण था जो बेहद फोकस्ट रहकर सफलता पूरवक शिकार किया करते थे उनकी सोच केवल इंपॉर्टन घटनाओं से डिस्टर्ब होती होगी जैसे की उनकी और भढ़ते हुए हिंसक जंगली जानवर से आजकल हम एक साथ कई काम करने की लगातार कोशिश कर रहे है जैसे कार चलाते समय रेडियो को सुनना और अपकमिंग बिजनस मीटिंग के बारे में सोचना यह अनकॉमन नहीं है दोस्तो यह कुछ ऐसा है जिसे हमारा ब्रेन सफलता पूर्व करने के लिए तयार नहीं हुआ है जिसका मतलब है कि मल्टी टास्किंग एक कीमत पर आती है जब हम अपना ध्यान अलग-अलग अक्टिविटीज के बीच लगाते हैं तो हमारा ब्रेन प्रभावी रूप से काम करने में असमर्थ होता है ये बदले में हमारे बिना सोचे समझे गलतिया करने या चीजों को भूलने और गलत जगे पर रख देने का कारण बनता है हमारे अटेंशनल सिस्टम को बहतर ढंग से समझने के लिए हमें ये भी विचार करने की ज़रुद है कि हमारा ब्रेन ये कैसे डिसाइड करता है कि अटेंशन को कहा लगाना है ब्रेन में बदलाव को डेटेक्ट करने की एक अधभुत शमता होती है दोस्तों हमारे दिमाग में कॉंस्टिंट की तुलना में changes पर जादा ध्यान देने की संभावना होती है उधारन के लिए कलपना कीजिए कि आप अपनी कार चला रहे हैं आपको अचानक लगता है कि सड़क उबढखाबढ़ है इससे पहले आपने यह सोचा ही नहीं था कि सड़क कैसी थी सिर्फ इसलिए क्योंकि यह आपके लिए उप्योगी जानकारी नहीं थी लेकिन यह महसूस करना important हो सकता है क्योंकि यह आपको अचानक होने वाले बदलाव या आपकी कार की problem से aware कराता है बदलती situations हमारे survival के लिए खत्रा पैदा कर सकती है क्योंकि हम अधिक से अधिक जानकारी से घिरे हैं इसलिए हम अधिक से अधिक decision लेने के लिए मजबूर हैं आए दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं दोस्तो decisions हमारी हर दिन की जिंदगी का हिस्सा है क्या हमें सस्ते internet plan का option चुनना चाहिए या अधिक भुकतान करके unlimited data को लेना चाहिए क्या हमें अभी इस email का जवाब देना चाहिए या पहले इन notes को पढ़ना चाहिए हम लगबर हर minute इस तरीके के फैसलों का सामना करते हैं लेकिन हमारा दिमाग decisions के non-stop flow का सामना कैसे कर सकता है क्योंकि यह एक समय में एक ही idea पर काम करने के लिए बनाया गया है यह simple है दोस्तों हम focus करके information को manage कर सकते हैं लेकिन ऐसा कैसे करें जैसा कि हमने सीखा है हमारा brain by default उस information पर focus करता है जो हमारे लिए सबसे important होती है तो यहाँ एक उधारन है कलपना कीजे कि आप एक busy सड़क पर अपने खोई हुए कुट्टे की तलाश कर रहे हैं आप automatically लोगों, कारों और बसों जैसी सभी बेमतलब की details को neglect कर देते हैं और केवल उन चीजों पर focus करते हैं जो आपके कुट्टे के जैसे आकार या रंग की है इससे आपका brain तुरंत आपके प्यारे पालतु जानवर को आसानी से ढून पाता है हमारे focus को perfect करने वाले इस automatic process को हमारी decision making में भी reflect होना चाहिए दूसरे शब्दों में आपको कम important वाली detailed choices पर बहुत अधिक समय नहीं देना चाहिए इसके बजाए अपने decision लेने को सरल बनाने के लिए shortcut तरीके ढूनने चाहिए उधारन के लिए एक तरह का decision जो हमें अकसर लेना पड़ता है वह उन products या services को खरीदने के बारे में होता है जो हमारे जीवन को आसान बना सकते है इन decisions का analysis करने का एक अच्छा तरीका हमारे अपने समय की कीमत को पैसों में तोलना होता है क्योंकि ये हमें किसी भी product के वादों के फायदे को compare करने में मदद करता है दोस्तों मान लीजे कि आप अपने घर को खुद साफ करने के बजाए किसी को काम पर रखने के बारे में सोच रहे है अपने आप से पूछें कि क्या आप इस दो घंटे के free time के लिए 50 डॉलर का payment करने को तयार होंगे यदि आपका जवाब हाँ है तो बिना कोई और विचार किये इसे कर दे अब जब हमने सीख लिया है कि हमारे decision लेने को कैसे organize किया जाए तो आगे की समरी में हम इस बात पर विचार करेंगे कि हमारे जीवन के अधिकतर पहलूं को सबसे प्रभावी तरीके से कैसे organize किया जाए हर एक चीज के लिए एक निरधारित जगे खोजें दोस्तों आईए इस point को detail में कुछ examples के साथ समझते हैं आखरी बार आपने कब अपनी चाबी, phone या चश्मा खोया था दोस्तों ये मजाकिया लग सकता है कि हर बार हमें जिन वस्तूओं की जरुरत होती है वे वही होती हैं जिने हम सबसे अधिक बार खो देते हैं इसका कारण सीधा सा है हम जिन चीजों को खो देते हैं हम उन्हें अकसर अपने साथ रखते हैं जिन वस्तूओं का हम केवल एक ही जगे पर यूज़ करते हैं और हमारे पूरवजों के लिए यह जानना इंपॉर्टन था कि पानी का छेद कहां है या वे जगे कहां है जहां पर जंगली जानवर हो सकते हैं हमारे हिपोकैंपस के बारे में अधिक जानने के लिए रिसेर्चर्स ने लंदन के टेक्सी ड्राइवर्स के दिमाग को स्टडी किया क्योंकि उन्हें शेहर के स्ट्रीट प्लान को याद रखने की जरुरत होती है एक्सपरिमेंट से पता चला कि ड्राइवर्स का हिपोकैंपस उनके समान शिक्षा प्राप्त किये गए लोगों के और उनसे अधिक उमर वाले लोगों के हिपोकैंपस से बड़ा था इस बड़े हिपोकैंपस को डीटेल से कई स्थानों को याद रखने की जरुरत के लिए रिस्पॉंसिबल माना गया था दोस्तों हालनकि हिपोकैंपस केवल उन वस्तों के बारे में जानकारी प्रदान कर सकता है जिनका स्थान नहीं बदलता है इसलिए एक टेक्स्टी ड्राइवर को ये याद रखने की प्राप्लम नहीं होती है किसी स्पेसिफिक इमारत तक कैसे पहुँचा जाए परन्तु ये हमारे लिए एक कंटिनियोस प्राप्लम है दोस्तों कि हम यहे याद रख पाएं कि हमारी चाबिया कहा है ये इंशौर करने के लिए कि आपको हमेशा इन जरूरी चीज़ों की तलाश नहीं करनी है आपको बस उनके लिए एक स्पेसिफिक जगे ढूननी होगी अपनी चाबी के लिए आप दरवाजे के बगल में एक स्पेशल बॉल रख सकते हैं ये आप किसी समान के लिए एक स्पेसिफिक जगे डिसाइड नहीं कर सकते हैं तो डुप्लिकेट चीज़ें खरीदना भी आपकी मदद कर सकता है उधारन के लिए यदि आपको पढ़ने के चश्मे की जरूरत है तो उसके लिए एक ही स्थान होना निराशजनक हो सकता है क्योंकि आपको अलग-अलग जगों पर उनकी जरूरत हो सकती है इसके बजाए आप रात में पढ़ने के लिए अपने बेडरूम के लिए एक जोड़ी चश्मे और खरीच सकते हैं जबकि एक और जोड़ी आप अपने ऑफिस के लिए बनवा सकते हैं तो दोस्तों अपने ब्रेन को एक ब्रेक दें अपने organizational process को अपने दमाग के बाहर ले जाएं आयो दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं क्या आप कभी भी अपने सर के अंदर घूम रहे सभी अलग-अलग ideas या विचारों से confusion महसूस करते हैं यह ensure करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप उन पर नज़र रखें और उन्हें अपने दमाग के बाहर organize करें अपने दमाग को खाली करने के लिए चीजों को लिखना शुरू करें दोस्तों जैसे ही आप ideas के बारे में सोचते हैं तो old-fashioned flashcards आपको record करने और organize करने का एक आसान और effective तरीका हो सकता है उधारन के लिए आप बस में हो सकते हैं और अचानक आपको याद आए कि आपको अपनी चाची के लिए जनम दिन का उपहार खरीदना है तनाम ना ले बस इसे लिख दें और अब आप पूरे दिन इसे याद रखने की कोशिश करने का बोज नहीं ढोएंगे दोस्तों दूसरी और यदि कुछ ऐसा सोचते हैं जैसे आप तुरंत कर सकते हैं जैसे कि अपनी चाची को जनम दिन की शुपकामनाए देना तो इसे जादा ना सोचें इसे तुरंत कर दें टू मिनिट रूल को ध्यान में रखें यदि काम को पूरा होने में दो मिनिट से अधिक समय लगता है तो इसे लिख लें नहीं तो सीधे इसे कर दें दोस्तों एक और प्रभावी तरीका ये हो सकता है दोस्तों कि आप अपने लिखे गए विचारों को कैटेगरीज में ओगनाईज करें इस तरह से हमारा दिमाख लगातार कई स्टिमिलस को कैटेगराईज करता है और हमारी सोच को आसान बनाने में मदद करता है इस प्रकार समय की बचत होती है और हमारी अटेंशन केपासिटी भी भड़ती है उधारन के लिए यदि हम पंकों के साथ उड़ने वाली एक वस्तू को देखते हैं तो हमारा ब्रेन इसे पक्षी के रूप में पहचानता है हलांकि ये पक्षी, बाज या चील हो सकते हैं विशेश रूप से पहचानने के बजाए इसे उस वाइड केटागरी में रखना आसान होता है यही हमारे फ्लैश कार्ड के लिए भी सही है दोस्तों उन्हें एक साथ कलेक्ट करें और उन्हें उन टॉपिक्स के अनुसार अलग-अलग गृप्स में बाट ले जिनसे वे रिलेट कर सकते हैं यह पर्सनल लाइफ, काम या बच्चे जैसी केटागरीज भी हो सकती हैं इस तरह आप अपने विचारों को और अगनाईज और एकसेसिबल रख पाएंगे अलग-अलग तरह के की वस्तूओं के लिए एक जंक ड्रॉर बनाना अविश्वश्निय रूप से प्रभावी है हर दिन उनका उप्योग करे आये दोस्तों इस पॉइंट को हम डीटेल में कुछ एक्जाम्पल्स के साथ समझते हैं हमने देखा है दोस्तों की कैसे कैटेगरीज बनाना हमारे विचारों और हमारे जीवन को और अगनाईज करने का एक शांदार थरीका है लेकिन हमें उन वस्तों और विचारों के साथ क्या करना चाहिए जो किसी भी कैटेगरी में नहीं आते हैं ये आईटम्स अपनी अलग-अलग कैटेगरी बना सकते हैं ब्रेन की कैटेगराइजिंग को उस तरह से देखा जा सकता है जैसे हम अपने रहने की जगों को और्गनाईज करते हैं हमारी घरों में आमतोर पर कम से कम एक जगे होती है जहां सिंगल लाइट बल्ब, पेपर क्लिप या कार क्लीनिंग प्रॉड़ेक्स जैसी चीजें होती हैं क्योंकि यदि आपके पास केवल कुछी लाइट बल्ब हैं तो उनके लिए एक स्पेसिफिक ड्रॉर होने का कोई मतलब नहीं होगा अन्ने स्पेर ऑब्जेक्स के साथ उनको मिलाकर आप जगे को अधिक एफेक्टिवली यूज कर सकते हैं आप भी इन जंक ड्रॉर का उपियोग अपने काम पर कर सकते हैं एक कॉमन फोल्डर में शायद वो डॉक्यूमेंट्स शामिल हो सकते हैं जिसमें दूसरे फोल्डर फिट नहीं होते हैं लेकिन उन्हें निप्टाना बहुत भैतपूर हैं दोस्तों हालांकि जंक ड्रॉर केवल तभी एफेक्टिव होगा जब हम समय समय पर उनका थोड़ा सा रखरखाव करते हैं ऐसा करने का पहला तरीका नियमित रूप से उनकी चीजों की जाच करना है यह हमें ट्राक होने से रोक देता है जिससे इसके organizational advantage में कमी आईगी कुछ चीजों को एक junk drawer से हटाया जा सकता है यदि आप उन चीजों को छाट रहे हैं जिन्हें आपने अभी तक use करने की जरूरत महसूस नहीं की है तो यह possibility नहीं है कि आपको भविशे में उनकी जरूरत होगी इन्हें फैका जा सकता है दोस्तों आप ये भी कह सकते हैं कि आप बाद में अधिक specific type की चीजों के लिए junk drawer की वस्तूओं को अन्ने स्थानों पर ले जा सकते हैं उधारन के लिए शायद आपने हाल ही में scrap booking में अपनी hobby डवलप की है यदि आप अपने junk drawer को ध्यान से देखते हैं तो आप लगभग एक particular रूप से उन वस्तूओं को धून लेंगे जो scrap booking drawer में एक नई जगे पा सकती है जैसे कि extra catchy या double sided sticky tape recharge के लिए अलग समय decide करें ताकि आप बाद में अपनी productivity को भढ़ा सकें हाँ दोस्तों recharge के लिए अलग समय decide करें ताकि आप बाद में अपनी productivity को भढ़ा सकें आये दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं हर कोई जानता है कि एक अच्छी रात की नींद के बाद आप कहीं अधिक productive होते हैं और फिर भी हम अक्सर थोड़े से अधिक काम करने के लिए कुछ घंटों के लिए इसे छोड़ देते हैं लेकिन यह एक गलती है दोस्तों जब हम सोते हैं तो हमारा brain काफी hard work करता है यह दिन भर की knowledge को process करता है और existing knowledge में बदल देता है यादें, समस्याएं और विचार अक्सर हमारे सपनों में दिखाई देते हैं और हमारे सोने के बाद हम किसी problem को हल करने के लिए खुद को बहतर position में पा सकते हैं यह process studies द्वारा supported है researchers ने पाया है कि एक problem को solve करने का प्रयास करने वाले चात्रों ने रात को जागने की जगे रात की नीन लेने के बाद बहतर perform किया तो ultimately आप सोने के बाद दुगनी speech से काम कर सकते हैं इसे पता चलता है कि नीन्द जरूरी है और जब आप ठके हुए होते हैं तो काम करने का प्रयास करना गलत है नीन ही एक मातर रास्ता नहीं है जिससे हम अपने दिमाग को फिर से चार्ज कर सकते हैं कई कंपनीज ने employees के काम के समय को कम करके और आराम के लिए सुविधाएं और अवसर प्रदान करके भी benefit उठाया है दोस्तों for example Microsoft में employee को आराम करने और recharge करने के लिए in-house पा का उप्योग करने के लिए motivate किया जाता है यह ना केवल employees के लिए बहुत अच्छा होता है बलकि जैसा कि studies से पता चला है कि काम के घंटों को कम करने पर productivity भढ़ जाती है ऐसी सुविधाओं के साथ rest करने से productivity को भढ़ाने के लिए motivation मिलती है accounting firm Ernst & Young ने additional vacation time की अनुमती देकर workers की performance में सुधार किया है वास्तम में employees द्वारा किये गए हर additional 10 vacation hours से employees की performance की rating में 8 प्रतीशत की growth हुई है सबसे खराब इस्तिती के बारे में सोचना important है ताकि आप हमेशा तयार रहें हाँ दोस्तों सबसे खराब इस्तिती के बारे में सोचना important है ताकि आप हमेशा तयार रहें worst case scenario आईए दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं दोस्तों एक कलपना कीजे कि आप चुट्टी पर हैं और आपको अभी पता चला है कि airline ने आपका समान खो दिया है आप कैसे response करेंगे बेशक positive होना अच्छा है शायद वे आपका bag ढूंड लेंगे लेकिन फिर भी तयार रहना बहतर है अच्छी बात यह है कि आप additional toothbrush साथ में लेके चलें दोस्तों हर बार जब आप कुछ plan बनाते हैं तो आपको उन सभी चीजों पर विचार करना चाहिए जो गलत हो सकती है और उनके होने से पहले solution के बारे में सोचना चाहिए इस तरह से असफलता के लिए plan बनाना मुश्किल नहीं है यह आपके सामने के दरवाजे के बगल वाले गमले के नीचे एक अतरिक चाबी रखने जैसा सिंपल और सीधा हो सकता है business situation में एक plan भी विशेश रूप से important होता है यह सच है कि कभी-कभी सिर्फ बाते होती हैं आप एक important appointment को भूल जाते हैं या आप किसी ऐसे व्यक्ति की contact details हो देते हैं जिससे आपको बात करनी होती है लेकिन यदि आप अपना समय आगे के plan को बनाने के लिए निकालते हैं तो इन गलतियों की संभावनाएं कम होंगी दोस्तों electronic calendar की सहायता से आपके phone, computer या दौनों पर आप या ensure कर सकते हैं कि आप फिर कभी meetings के बारे में नहीं भूलेंगे काम पर एक plan B आपके office में एक अतरिक shirt को भी शामिल किया जा सकता है जो तब काम आ सकती है जब आप गलती से अपने boss के साथ एक important appointment से पहले अपनी coffee, अपनी shirt पर घिरार लेते हैं यह भी important है कि हम गलती को रोखने के लिए अकेले technology पर depend नहीं हो सकते दोस्तों phone, computer और un-technical devices सही नहीं है और कुछ points पर हमें बिना किसी चेतावनी के धोका दे सकते हैं, यही कारण है कि आपको backup के रूप में non-technical solutions को भी तयार रखना चाहिए यह कुछ ऐसा हो सकता है कि जो आपका taxi driver करता है वे अपनी कार में plastic credit card press हमेशा रखते हैं ताकि अगर उनकी electronic credit card machine काम नहीं करती है तो वे यह ensure कर सके कि technical failure के कारण वे कोई किराया नहीं खो रहे हैं हम हर सवाल का जवाब नहीं जान सकते लेकिन हम यह जान सकते हैं कि इसे कहां और कैसे ढूंडा जाए हाँ दोस्तों हम हर सवाल का जवाब नहीं जान सकते लेकिन हम यह जान सकते हैं कि इसे कहां और कैसे ढूंडा जाए आए दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं दोस्तों आज हम अपने दादादी के समय से बहुत अलग जीवन जीते हैं। सबसे बड़े बदलाव में से एक वह तरीका है जिससे हम बिना जादा समय लगाए बड़ी मात्रा में जानकारी को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसमें कुछ मिनिट गूगल करने से भी कम समय लगता है दोस्तों। फिर भी एक इंपोर्टन सवाल जो हमें लगातार खुझ से पूछना चाहिए वो है कि क्या यह जानकारी विश्वशनिय हैं। हमेंसे कई लोग विकिपीडिया का यूज करते हैं दोस्तों। इसमें दी गई जानकारी हमें टॉपिक्स की एक डीटेल्ड सिरीज प्रदान कर सकती है। यह बेहद हेलफुल है। लेकिन इसमें एक बड़ी खामी भी है दोस्तों। विकिपीडिया के पेच पर कोई भी जानकारी को एडिट कर सकता है। इसलिए हम कभी भी निश्यत नहीं हो सकते हैं कि क्या यह विश्वश्निय है या नहीं। इसका मतलब है कि हमें जानकारी को वेरिफाय करने के लिए समय निकालना चाहिए। यह चेक करने के लिए कि कोई वेबसाइट एक वैल्यूबल रिसोर्स है या नहीं। हम पहले यह चेक कर सकते हैं कि कोई विशवशनी वेबसाइट जैसे की established new services या सरकारी वेबसाइट्स उस वेबसाइट से link है या नहीं यदि ऐसा है तो साइट के भरोसे मंद होने की संभावना अधिक हो जाती है और हम इस जानकारी को कई अन्य वेबसाइट के content के साथ cross check करके verify कर सकते हैं दोस्तों हालनकि online checking करके हर problem का solution नहीं मिल सकता है complex दुविधाओं में विशेश रूप से workplace में आपको solution खोजने के लिए आपको खुद के बारे में सोचने की जरुवत होगी inventive और innovative सोच एक ऐसी चीज है जिसके लिए आप सिर्फ Google नहीं कर सकते हैं ऐसे मामलों में hypothetical assumption को argue, estimate और develop करने की शमता important होती है for example Google के job interviews में संभावित उमीदवारों से ऐसा सवाल पूछा जाता है जिसका कोई सही जवाब नहीं होता है यहां आपके try करने के लिए एक सवाल है empire state building का वजन कितना होता है Google को इस बात में दिल्चस्पी थी कि क्या candidate अपनी logical skills का उपयोग करके खुद problem पर काम कर सकते हैं उधान के लिए approximate size और building के लिए उपयोग किये जाने वेले concrete के वजन को calculate करके probabilities को समझें और जानकारी को evaluate करने के लिए important skills को हासिल करें आये दोस्तों इस point को कुछ examples के साथ detail में समझते हैं कल्पना कीजिए कि आप एक SE university में हैं जहां 10% student engineer है या एक student एक pocket protector पहन के आता है जो आपकी shirt की जेब में pen रखने के लिए काम आती है अब आप क्या कहेंगे दोस्तों कि क्या यह एक engineering student है तो fact यह है कि एक pocket protector एक बेहद पढ़ाकू student के लिए एक standard necessary है जिसकी वज़े से आप में से कई लोगों को लगता है कि वह student engineering की पढ़ाई कर सकता है लेकिन 10% ratio को याद रखें दोस्तों यदि 90% चात्र engineer नहीं है तो यह बहुत अधिक संभावना है कि हमारा pocket protector वाला दोस्त engineering की पढ़ाई नहीं करता है हमारी शुरुवाती गलत फहमी उस तरीके को दर्शाती है जिसमें एक person या situation किसी चीज़ का एक idle example लगती है वे हमारे base rate को neglect करने का कारण बन सकती है एक base rate एक event के होने की संभावना है जो अन्य factors को ध्यान में रखे बिना ना पी जाती है base rates के साथ हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि probability की हमारी समझ अक्सर उस starting point पर depend करती है जो हम वर्तमान में हैं तो कल्पना कीजिए कि आप बहुत बेमार है आपका doctor आपको एक treatment provide कराता है जो आपके ठीक होने की संभावना को 10% भढ़ा देगा और अगर ये 90% से भढ़कर 100% हो जाता है तो आपकी recovery निश्यत है दोस्तों दोनों ही case में आप treatment का option चुनेंगे लेकिन क्या होगा अगर ये है 20% से भढ़कर 30% हो जाए फिर आप संकोच कर सकते हैं कि इससे सहमत होने से पहले आप treatment के side effects और cost के बारे में पूछ सकते हैं एक statistical perspective से यह अजीब है क्यूंकि इन सभी मामलों में 10% की वृद्धी सेम है scenario उनके अलग-अलग starting points के कारण अलग-अलग महसूस होते हैं हलंकि हमारे दिमाख में probabilities को deal करने में कठनाई होती है लेकिन उनके पीछे के गणित को समझ कर हम उनके implications को अधिक से अधिक objective understanding के साथ अपनी पसंद बना सकते हैं तो दोस्तों अंत में इस किताब के main takeaways मैं आपके सामने फिर से धोराता हूँ पहला जब हम अपना ध्यान कई activities में एक साथ लगाते हैं तो हमारा brain प्रभावी रूप से कारण नहीं कर पाता है यह बदले में हमारे द्वारा बिना सोचे समझे गलतियां करने या चीजों को भूलने का कारण बनता है दूसरा point आपको कम महतपून रोजमर्रा के कामों पर बहुत अधिक समय नहीं देना चाहिए इसके बजाए अपने decision लेने को आसान बनाने के लिए shortcut और कुछ और तरीके ढूनने चाहिए तीसरा point आपने दिमाग को खाली करने के लिए चीजों को लिखना शुरू कर दे जैसे ही आप किसी idea के बारे में सोचते हैं तो उन्हें old-fashioned flashcards में लिख लेना उन्हें organize करने का एक आसान और effective तरीका हो सकता है चौथा point टू मिनिट रूल को ध्यान में रखे यदि काम को पूरा होने में दो मिनिट से अधिक समय लगता है तो इसे लिख ले नहीं तो इसे कर दें दोस्तों तो दोस्तों हमेशे याद रखे हम information overload के युग में रहते हैं यह हमारे brains के लिए एक चुनौती पैदा करता है जिनने एक समय में एक चीज़ पर focus करने के लिए तयार किया जाता है जिस तरीके से हमारा brain information को अलग करता है उसे categorize करता है और हमारे focus को maintain रखता है उस तरीके को जानकर हम भी अपनी life को बहतर ढंक से organize कर सकते हैं बहुत ही शांदर किताब है दोस्तों The Organized Mind हम अपनी जिन्दकी को organize करना चाहते हैं और हमारी जिन्दकी तभी organize होगी जब हमारा mind organize होगा because man is the mind mind is the man change the mind, change the man if you want to change the man, change the mind आशा करते हैं आपको ये किताब पसंद आई होगी दोस्तों बहुत बहुत आपसे गुजारिश है दिल से गुजारिश है कि प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें इतनी अच्छी किताबों की summary's को जन जन तक पहुँचाएं दोस्तों अपने social networking sites पर इनको share जरूर करें like करें, comment करें हम चाहते हैं कि आप तनमंदन किसी भी प्रकार दोस्तों क्योंकि मदद से ही अच्छा काम आगे भड़ सकता है तो यदि आप किसी भी प्रकार हमारी कोई भी साहिता करना चाहें तो 98296447444 पे आप message कर सकते हैं हमारी team आपसे contact करेगी तो आप कुछ भी देना चाहें किसी भी तरीके से share ही कर लीजे इन किताबों को वो भी एक तरीके से देना है लोगों को कह दीजिए कि इस channel को subscribe करें वो भी एक तरीके से देना है और कोई और भी तरीका आपके दिल में आता है तो आप जरूर करिए दोस्तों ग्यान लेना आसान है कुछ ना कुछ करना अच्छे कामों के लिए ये थोड़ा मुश्किल होता है लोगों के लिए पर तब भी हम ये आशा करते हैं कि आप हमारी मदद करेंगे 9829644744 पर WhatsApp करके बहुत बहुत धन्यवाद आप समय निकालते हैं और इन बुक समरीज को सुनते हैं थांक यू थांक यू सो मच कि आप हमारी मुश्किल होता हैं